पहला sigma rules समझो कि तैयारी सब कर रहे हैं रात भर सब पढ़ेंगे, एक रात पहले सब पढ़ेंगे, सुबह उठके सब पढ़ेंगे, स्कूल में जब जाएंगे तब भी सब पढ़ेंगे तो आखिर वो कौन से sigma rules है जो तुम्हें अलग बनाते हैं जब तुम वो वाईवा हॉल में जाओगे और external के सामने बैठ होगे ऐसी कौन सी चीज़े जो तुम्हें different बना देगी and by the end of the day जो ये वीडियो देखके गए हैं उनका confidence level टॉप लेवल पे होगा तो मैंने कुछ चीज़ें compile की हैं basically कुछ don'ts हैं और एक do हैं जिससे तुम्हें ये पता चल जाएगा कि जब तुम वाईवा देने जाओ तो पढ़ाई के अलावा भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो उस exam hall के अंदर या वाईवा hall के अंदर वो mahal बना देते हैं जिससे external maybe तुम्हार लिए थोड़ा सा polite, maybe तुम्हार लिए थोड़ा सा lenient हो जाए अगर तुम उसके साथ play along करने लगो, खेलने लगो सीधी सी बात यह है, सिग्मा रूल सीधे सीधे बोलता है, it's not about how smart you are in front of someone, it's always about how clever you are in front of someone, smart मत बनो, clever बनो जिसमें मैं सबसे पहले point से चालू करूँगा, don't try to become over smart, हम गलती पता है क्या करते हैं, especially commerce वाले बच्चे, हम pretend करते हैं कि हम किसी को dominate कर सकते हैं होता यही है, जब शुरुवात के तीन से चार question जो सामने वाला, यानि external party तुम से जब easy questions पूछेगी, तुमें क्या लगेगा, now I can dominate, now I can answer anything और वही पे वो एक बहुत ऐसा major question पटक देंगे, जहां पे तुम अटक जाओगे, तो कोशिश करो play around करने की, थोड़ा सा confident रहो लेकिन साथ साथ में थोड़ा सा इस तरह से pretend करो, के yes you know, बट हां तुम study करके आए हो, ना के तुम over smart बनना चाहरे हो, जितना पूछें उतना answer करके खतम कर दो, conversation को वहीं पे cut कर दो, don't try to justify your answer, don't try to over explain your answer, वहां पे over smart बने, तो external तुमें रोकेगा, हाँ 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 हम समझ गए, और फिर वो तुमारे मजे लेना चालू करेगा, जो के मैं नहीं चाता, second point जो होता है, don't pretend like you know everything, जैसा मैंने बोला, जहां तुम over smart बनना चालू करते हो, वहां तुमारी feeling के आजाती है, कि तुमें सब पता है, you know everything, बलकि external जानता है, कि तुम बारवी के छात्रो हो, और कहीं ना कहीं तो तुमारी limitation होगी, शायद book में पूरा पता हो, बट beyond book जाके तुम कहीं पे limited हो जाओ, और उसी चीज का external फायदा उठाना च तुमें रोकेगा, sigma rule says कि तुमने खुझ से अपने आपको रोग लिया, किसी और को तुमें रोकने की जरुवत नहीं पड़ी, now comes number 3, be calm and keep smiling, मतलब वो जो औरा होता है न, वहां का माहौल जो देखने को मिलता है, जब सारे बच्चे डर हुए बैठे रहेंगे, sigma rule कहता है कि काम रहो, क्या ही होगा जासे आदा, कम माकस आएंगे, कोई दिक्कत नहीं, चिल है, हिमाले पे बस जाएंगे जाके, कोई दिक्कत नहीं है, कम ही माकस आएंगे न, सन्यास ले लेंगे, लेकिन काम रहो, और smile करते रहो, क्योंकि अगर चीज़े तुमारे हाथ में नहीं है, तो नहीं है और अगर चीजे तुम्हारे हाथ में हैं तो कोई तुम्हारे हाथ से छीन नहीं सकता है जैसे मैं तुम्हें बता रहूऀ हो कि तुम्हारे हाथ में कैसे रहेंगी चीजे So be calm, आराम से बाते करो And keep smiling और हा universo नहीं बोलना है एक लिए किसी भी हथ से कोशिश करेगा because वो यह नहीं देखेगा कि तुम उसके साथ play along कर रहे हो बलकि वो यह देखेगा कि तुम उससे डर रहे हो और याद रखना जो डरता है उसको और डराया जाता है और तुम अपने साथ यह होने देना नहीं चाते तो नर्वस मत होना confident रहो over smart मत हो लेकिन इतना रहो कि वो भी तुम्हारे साथ खुश रहे अच्छा ठीक है जादा confident नहीं हो सकते smiling रहो अच्छा सा चेहरा दिखाओ वो भी खुश होगा कि चलो यार यह बच्चा एक positive vibe लेकि आया है क्योंकि तुम नर्वस हुए वो tension में आएगा वो tension में आएगा क्या पता होना चाहिए हर एक इनसान के लिए उसका time बहुत crucial है sigma rule यह कहता है कि अगर उसको दुबारा दूसरे दिन आना पड़े सिर्फ तुम्हारे कारण कि तुमने उसका time waste किया वो बहुत बड़ा factor हो जाएगा क्योंकि उसको दो shift में पूरा वायवा लेना पड़ेगा बच्चों ने उसका बहुत time खाया और होगा यह क्योंकि सारे बच्चे तो ये video देख नहीं रहे तुम छो ये video देख रहे हो तो होगा क्या जहां तुम उसका time बचाना चालू कर दोगे जहां तुम मेरे भाईयो मैं ने इसमें कुछ बहुत कास नहीं बताया This was the first Viva video जिसके अंदर मैं ये explain करना चाहता था कि ऐसे कौन से factors हैं जो apart from studies अगर तुम ध्यान रखोगे तो वो जो रात भर, सुबह उठके मेहनत की है, वो end तक तुम्हें वो value देके जाएगा जो value उसकी होनी चाहिए सिर्फ पढ़ लेने से, सिर्फ रट्टा मार लेने से, externals अच्छे नहीं चले जाते हैं, वहाँ पे तुम्हारी personality काम करती है, behavior काम करता है attitude काम करता है, तब जाके तुम्हारा वाइवा अच्छा होता है, और ये वो